हाय फ्रेंड्स, मैं मीत, आप देख रहे हैं technical government job all over India YouTube channel. आज का ज़बरदस्त अपडेट आपके लिए लेकर आई हूँ। टाटा की तरफ से बहुत अच्छी रिक्रूटमेंट आ गई है, जिसमें आपको ना ही कोई एप्लीकेशन की फ़ी कर, पे करनी है, चाहे आप जनरल कैंडिडेट हो, ओबीसी, एससी, एसटी, किसी भी कैटेगरी से हो, कोई किसी तरह की एप्लीकेशन फ़ी या फिर अदर चार्जेस आपको पे नहीं करने हैं। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए लेकर आई हूँ और इसी के साथ ना ही आपका कोई इसमें एग्जाम होने वाला है। बिल्कुल सही सुना आपने, ना कोई एग्जाम होगा, ना ही कोई फ़ी पे करनी है। तो ऐसी वैकेंसीज को तो हाथ से जाने ही नहीं देना चाहिए। अगर आप एलिजिबल है, अप्लाई भी ज़रूर करना है। सो, किस तरह अप्लाई करना है, कौन कौन सी वैकेंसीज आउट की गई है, मैं आपको सारा बताऊंगी। और एक इंपॉर्टेंट बात है, इसमें एक नहीं दो नोटिफिकेशन रिलीज किए गए हैं, दोनों के लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी है। Advertisement number zero two two twenty twenty and zero three twenty twenty, दो नोटिफिकेशन आए हुए हैं, दोनों के लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी है। फर्स्ट जो नोटिफिकेशन है उसमें दो टाइप की वैकेंसीज है और जो सेकंड नोटिफिकेशन है उसमें भी दो टाइप की वैकेंसीज है। सो क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है मैं आपको वन बाय वन बताऊंगी। आप वीडियो को पूरा ज़रूर से देख लेना, नहीं तो आपके मन में कोई ना कोई डाउट रह जाएगा एलिजिबिलिटी को लेकर। तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए। बहुत मेहनत से मैं आपके लिए हर एक अपडेट लेकर आती हूँ, बहुत पसंद आ रही है आप सबको वीडियोस, बहुत अच्छे अच्छे मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं। आपके माइंड में भी कोई भी टॉपिक होता है जो मैं आपके लिए अभी तक नहीं लेकर आ पा रही हूँ टॉपिक, आप मुझे कमेंट ज़रूर करना, उस पर भी मैं ज़रूर फोकस करूँगी। अब हम बात करते हैं रिक्रूटमेंट की। और अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, इससे आपको हर एक नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाएगा जब भी मैं कोई नई इन्फॉर्मेशन आप सबके लिए लेकर आऊँगी। इसी के साथ बताना चाहती हूँ, काफ़ी सारे नए नोटिफिकेशन है जो आउट किए जा चुके हैं, जिसमें आपके स्टेट की वैकेंसीज अलग आ गई है और सेंटर की अलग। मेरी पूरी कोशिश रहती है जो फ्रेशर कैंडिडेट हमारे चैनल पर ज़्यादा है उनके बहुत सारे कमेंट आते हैं कि हमारे लिए वैकेंसीज नहीं आ रही है, तो मेरी कोशिश रहती है कि फ्रेशर कैंडिडेट के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वैकेंसीज मैं आपके लिए लेकर आऊँ। ये जो नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है ये फ्रेशर कैंडिडेट के लिए है, आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आप एलिजिबल होंगे। तो मैं आपको वन बाय वन दोनों नोटिफिकेशन बताऊंगी और सैलरी बहुत अच्छी इसमें आपकी रहने वाली है। Twenty five thousand per month salary रहेगी, अलग अलग पोस्ट वाइज सैलरी है, किस पोस्ट के लिए कितनी है वो भी बताऊंगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसके लिए अप्लाई किस तरह से करना है। इसके लिए आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हो, ऑफलाइन भी कर सकते हो। अगर आप ऑफलाइन अप्लाई अप्लाई करोगे तो आपको हार्ड कॉपी जो है इनके मेंशन एड्रेस पे भेजनी होगी। वैसे ऑनलाइन आपको अगर अप्लाई कर पाओगे तो ऑनलाइन ज़्यादा सही रहेगा, कोई फीस भी पे नहीं करनी है, ना ही कोई एग्जाम होगा और सीधा इनके पोर्टल पर जाकर आपको अप्लाई करना है। तो अगर आप चाहो ऑफलाइन भी कर सकते हो, लेकिन हाँ एक बात का ध्यान रखना, आपको या तो ऑनलाइन अप्लाई करना है या ऑफलाइन अप्लाई करना है। उन्होंने आपको दोनों ऑप्शन दी हुई है, लेकिन अगर आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर दोगे, ऑफलाइन भी अप्लाई कर दोगे, आप, आपकी जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो सकती है। तो आपको जैसे कंफर्टेबल लगता है आपने वैसे अप्लाई करना है, लेकिन एक ही मोड से अप्लाई करना है, या तो ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन अप्लाई करना है। ऑफलाइन करोगे तो आपको हार्ड कॉपी इनकी मेंशन एड्रेस पे भेजनी होगी जो उन्होंने नोटिफिकेशन में मेंशन किया हुआ है। तो टाटा की तरफ से वैकेंसीज आई है, कोई फ़ी नहीं पे करनी आपको किसी भी तरह की, किसी भी कैटेगरी से आप हो, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, किसी तरह की कोई फ़ी आपको पे नहीं करनी है। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, प्लस पॉइंट है आपके लिए। यहाँ पे ना ही कोई फ़ी है ना कोई एग्जाम देना है, तो अप्लाई तो ज़रूर कर लेना चाहिए। तो टाटा ने ये वैकेंसीज आउट की गई है, मैंने आपको बताया दो टाइप की नोटिफिकेशन है, वन बाई वन मैं आपको बताऊंगी। Tata National Institute of Fundamental National Centre for Radio Astrophysics ने ये वैकेंसीज को आउट किया है। इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर। इनमें कैंडिडेट को जो शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा उनको बुलाया जाएगा यहाँ पे इंटरव्यू के लिए या फिर डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, वो उनके ऊपर डिपेंड करेगा, because selection procedure वैसे इन्होंने मेंशन नहीं किया हुआ है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे लास्ट डेट और एज लिमिट दोनों नोटिफिकेशन के लिए सेम है। सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट नोटिफिकेशन की जो है ज़ीरो टू ट्वेंटी ट्वेंटी। चलते हैं फर्स्ट नोटिफिकेशन के ऊपर। फर्स्ट नोटिफिकेशन जो है इसमें जो वैकेंसीज आउट की गई है इंजीनियर ट्रेनिंग की है इलेक्ट्रॉनिक्स में। अगर आपने बीई बीटेक की हुई है इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में या इलेक्ट्रॉनिक में, सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो फर्स्ट वाली जॉब है इसके लिए आप देख पा रहे हैं डिज़ायरेबल एक्सपीरियंस है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मैंडेटरी आप फ्रेशर हो अप्लाई कीजिए, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और फर्स्ट वाली जो वैकेंसी है इसकी आपकी जो सैलरी रहेगी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पर मंथ आपको सैलरी इसमें मिलने वाली है। इससे नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है टेक्निकल ट्रेनिंग की। टेक्निकल ट्रेनिंग की जो वैकेंसीज है वो सिविल और इलेक्ट्रिकल वालों के लिए है। इसमें आपने डिप्लोमा किया हुआ है सिविल में या फिर इलेक्ट्रिकल में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इस वाली पोस्ट के लिए जो आपकी सैलरी रहेगी सिक्सटीन थाउजेंड पर मंथ रहेगी। अभी हम फर्स्ट नोटिफिकेशन की ही बात करें जिसमें हम दो वैकेंसीज की बात कर चुके हैं। इसमें आपकी जो एज लिमिट रहने वाली है फर्स्ट नोटिफिकेशन में मैक्सिमम ट्वेंटी एट रहेगी, मिनिमम जितनी मर्जी है आप अप्लाई कर सकते हो। और ये आपकी एक साल की कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब रहेगी, बाद में एक्सटेंड हो सकती है, आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर डिपेंड करता है। अब हम बात करते हैं सेकंड नोटिफिकेशन के बारे में जो कि ज़ीरो थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी है। ये जो वैकेंसीज है इसमें इंजीनियर ट्रेनिंग की है इलेक्ट्रॉनिक्स में, आपने बीई की हुई है या फिर बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स में, या फिर आपने डिप्लोमा ट्रेनिंग की जो पोस्ट है उसके लिए electrical, ECE, triple E electronics वाले अप्लाई कर सकते हैं। ये भी फ्रेशर कैंडिडेट के लिए है, इसमें तो डिजायरेबल भी नहीं है कोई किसी भी टाइप का एक्सपीरियंस, ठीक है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपकी जो सैलरी रहने वाली है ओवरऑल जो अगर मैं आपको सैलरी बताऊँ सिक्सटीन थाउजेंड से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पर मंथ रहने वाली है। एज लिमिट एटीन टू ट्वेंटी एट है। बात करते हैं यहाँ पे लास्ट डेट की। लास्ट डेट जो अप्लाई करने की है थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी है, तो जल्दी से आपको अप्लाई कर लेना है लास्ट डेट से पहले पहले। सिलेक्शन प्रोसीजर मैंने आपको बता ही दिया, इन्होंने मेंशन नहीं किया, लेकिन जो चांसेस है वो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ये बुलाएंगे या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए या इंटरव्यू पे, वो डिपेंड करेगा इनके ऊपर। अपनी साइट पे ये अपडेट करेंगे, जब भी करेंगे तब भी मैं आपको बताऊंगी। और हमारी साइट पे डेली बेसिस पे आप ज़रूर विजिट करते रहा कीजिए, वहाँ पे आपको हर एक इन्फॉर्मेशन टाइमली मिल जाती है, चाहे वो वैकेंसीज को लेकर हो, रिजल्ट, एडमिट कार्ड या फिर किसी इंटरव्यू को लेकर हो, वहाँ पे आप विजिट करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.